इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी सूखी खांसी जिसे अनुतपादक खांसी के रूप में भी जाना जाता है एक ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है यह परेशान करने वाला होता है जो आमतोर पर एक गुदगुदी गले से जुड़ा होता है और यह सर्दी, फ्लू, अलजी या गले में जलन के कारण हो सकता है S.Coral D. Junior का फसिर्प सूखी हैकिंग खांसी को कम करता है यह हांखों से पानी आना, छीकने, नाक बहने या गले में जलन जैसे अलजी के लक्षनों से भी राहत देगा और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने में मदद करेगा यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है स्कॉरल डी जूनियर कफ सिर्फ आम तोर पर कुछ ही मिंटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रह सकता है इसे डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार ले जब तक आपको अपने डॉक्टर से सलाह न दी जाए तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में ले उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें इसे मापने वाले कप से नापे और मूँ से लें इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं एस्कॉरल डी जूनियर कफ सिर्फ भोजन के साथ हिया बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए सूखी खांसी में राहत पहुँचाने वाली एस्कॉरल डी जूनियर कफ सिर्फ तीन दवाओं फेनिलिफरिन क्लोफिन रिमाइन मैलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइडरोब्रोमाइट से मिलकर बनी है फेनिलिफरिन एक डिकॉंगेस्टेंट है जो नाक में जमाव या जकरन से राहत प्रदान करने वाली छोटी रक्त वाहिकाओं को संकुचित करता है क्लोफिन रिमाइन मैलेट एक एंटी एलिजिक है जो अलजी के लक्षनों जैसे नाक बहना, आँख से पानी बहना और छीक आने की स्थिती में राहत पहुँचाता है डेक्स्ट्रमितोफन हाइड्रोब्रोमाइड एक कफ सप्रेसेंट है जो मस्तिष्क में कफ केंड की गतिविधी को कम करके खांसी से राहत देता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें, धन्यवाद